हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि कैसे आप अपने गार्डन में छोटे से गमले में भी अदरक उगा सकते हैं। आपके घर में बालकनी है, उसमें भी आप छोटे गमले में उगा सकते हैं। मैंने इसको थोड़ी बड़े पॉट में उगाया है। इसके लिए मैंने अदरक के चार टुकड़े लिए हैं, जिनमें थोड़ा थोड़ा अंकुरण है, मतलब उस अदरक में अपने आप ही नई ग्रोथ हो रही है। उसको मैं गमले में लगाऊंगी। उसको किस तरीके से लगाएं कि वो सही तरीके से ग्रो होगा। इसको सही तरीके से उगाने के लिए अगर आपके पास फंगिसाइड पाउडर है तो उसको ले लें और उसको पानी में अच्छी तरीके से घोल लें। अगर आपके पास नहीं है तो आप हल्दी पाउडर का भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि हल्दी तो हम सबके घर में होती है। जितने भी अदरक के पीस हमको ग्रो करने हैं वो फंगिसाइड के पानी में हम आधे घंटे तक भिगो देंगे। इसके बाद इसको किस तरीके से उगाना है वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले गमला लेना है जिसमें भी हमको उगाना है। उसमें गार्डन सॉइल, थोड़ी सी खाद, रेती और फंगिसाइड पाउडर अगर है तो आप मिला सकते हैं। आप चाहें तो अदरक के एक टुकड़े को भी बिल्कुल छोटे गमले में उगा सकते हैं। आप जब भी गमले में अदरक को लगाएं तो इसको खड़ा भी नहीं लगाएं और जो नए सूट निकल रहे हैं उनको ऊपर करके भी नहीं लगाएं, क्योंकि उससे नीचे का पोर्शन चले जाएगा मिट्टी में, इसलिए अच्छी तरह ग्रोथ नहीं होगी। इसको हमेशा हॉरिजेंटल लगाएं। जो सीधा सीधा है इसको सीधा ही रख दें उस गमले में और उसको अच्छी तरह से मिट्टी से ढक दें। इस तरीके से अगर आप लगाएंगे तो जिसमें सूट निकला है उधर से तो लीफ निकलेंगी और जिस तरफ से वो प्लेन है जिसमें सूट नहीं निकले हैं उधर से भी और सूट निकल कर उससे लीफ निकलेंगी। पर इसको बढ़ने में थोड़ा टाइम लगता है, दस पंद्रह दिन बाद इसमें पत्तियां निकलनी चालू होती हैं। मैंने एक गमले में चार पीस लगाए थे और पंद्रह बीस दिन तक सिर्फ गीली मिट्टी में पड़े थे। मैं सिर्फ यह देख रही थी कि मिट्टी सूखी नहीं होनी चाहिए। उसके बाद पंद्रह बीस दिन बाद थोड़ी थोड़ी पत्तियां निकलनी शुरू हुई और मेरे चारों जो भी मैंने अदरक के टुकड़े लगाए थे सारे ग्रो हो गए। इसको ग्रो होने में काफ़ी टाइम लगता है और अगर पूरा अदरक चाहिए आपको तो कम से कम सात आठ महीने का टाइम लगता है। पर इसकी पत्तियां ही गमले में काफ़ी खूबसूरत लगती हैं और उनकी खुशबू भी बहुत अच्छी होती है, जिनको हम यूज़ कर सकते हैं। जो बड़े रूप में अदरक की खेती करते हैं वो अदरक लगा देते हैं पहले, और जब प्लांट उग जाता है तो नीचे का अदरक पूरा निकाल लेते हैं और प्लांट को वापस से गमले में लगा देते हैं, जिससे दोबारा अदरक बन जाता है। पर मैंने मेरे kitchengarden के लिए इसको उगाया है, इसलिए मैं ऐसा नहीं करूँगी। आशा है आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.